हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फ्रेश वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे एक IPO जो कि रिसेंटली आने वाला है और एक दो दिन में, और हम आपके डेट्स, इसके डेट्स भी आपको इस वीडियो में बता देंगे। थंबनेल से तो वैसे आपको आइडिया लग ही गया होगा। हम लोग बात कर रहे हैं गो डिजी के बारे में, GoDigit general insurance company के बारे में। बेसिकली ये एक इंश्योरेंस कंपनी है एंड यहाँ पे बहुत अच्छा पोर्टफोलियो है इंश्योरेंस का, तो इससे ये प्रॉफिटेबल भी रही है पिछले साल। एंड uh, कितनी प्रॉफिटेबिलिटी थी, क्या था, क्या Fundamental Analysis है, क्या इसके प्रोडक्ट्स हैं, वो सारी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। बेसिकली इस वीडियो का मेन जो मोटिव है वो आपको प्रमोट करना नहीं है इस स्टॉक्स को या फिर इस IPO को प्रमोट करना नहीं है। जो जैसा है मुझे जब तक जहाँ तक जितना सही दिखा वो हम आपके सामने रख रहे हैं। लेना ना लेना आपका डिसीजन है, पर मेक श्योर कि सिर्फ आप एक वीडियो को देखकर किसी भी शेयर में पोजीशन ना बनाएं या किसी भी स्टॉक्स या IPO में इन्वेस्ट ना करें। इन्वेस्टमेंट बहुत रिस्की चीज़ है, तो जब तक आप खुद के Fundamental Analysis ना कर लें या फिर किसी भी सेबी एडवाइज़र से, रजिस्टर्ड एडवाइज़र से आप जब तक कंसल्ट ना कर लें तब तक आप इन्वेस्ट ना की मत कीजिएगा। ये वीडियो का मेन पर्पस सिर्फ ये है ताकि एजुकेशन पर्पस के लिए ये इस वीडियो को आप तक लाया गया है मेरे द्वारा। मिलते हैं, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। लेट्स से फर्स्ट जो हमारा टेक होगा वो होगा, पहले हम लोग समझते हैं इसके प्रोडक्ट्स के बारे में। तो गो डिजी डिजिटल इंश्योरेंस कंपनी है, ये car, bike, health, commercial, travel, home के इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है। मतलब रजिस्ट्रेशन यहाँ पे इंश्योरेंस करना बहुत ही सिंपल है, कंप्लीटली 100% ऑनलाइन प्रोसेस है। अगर मोटर इंश्योरेंस की बात करें, car, bike, overdraft for car, risk, rickshaw, taxi, truck, हर चीज़ के बारे में इंश्योरेंस आता है। हेल्थ इंश्योरेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप ऑफ इंश्योरेंस मिल जाएंगे, इंक्लूडिंग ओपीडी एंड आरोग्य संजीवनी पॉलिसी जो इनके यूपीएस है। एंड अगेन अगर बात करें हम लोग बिजनेस प्रोडक्ट्स के बारे में तो लाइक बहुत सारे आपके बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं जिनके जिसमें ये इंश्योरेंस प्रोवाइड करती हैं, इंक्लूडिंग सीएमपी इंश्योरेंस और मरीन कार्गो इंश्योरेंस। अगर आप किसी भी एक्सपोर्ट या इंपोर्ट में अगर आप प्रोडक्ट को भेज रहे हैं और अगर आपको लगता है कि आपका कंटेनर में रिस्क हो सकता है तो आप उसको इंश्योरेंस करा सकते हैं। यहाँ से आपको प्रीमियम पे करना पड़ेगा। अगर लेट्स से अगर कुछ डैमेज आता है तो वो इंश्योरेंस कंपनी क्लेम करेगी based on their terms and condition. Again construction work के लिए आप यहाँ पे इंश्योरेंस कर सकते हैं आपके बिजनेस पॉलिसीज़ के लिए। Other product like international travel, property, home, shops, fire and offices के लिए है।
लेट्स से अगर इसे हम लोग क्यों चूज़ करें, why we are going to choose anything something which is completely new, और इसके सबसे बेस्ट पॉलिसी ये है कि ये बहुत सिंपल है क्लेम करना। ये स्मार्टफोन पे आप कंप्लीटली सेल्फ इंस्पेक्शन प्रोसेस करके आप इसमें क्लेम कर सकते हैं। और कस्टमर रेटिंग इसकी बहुत अच्छी है, थ्री करोड़ से ज़्यादा कस्टमर अभी तक इसने एक्वायर किया है। एंड अगेन इसके टर्म्स एंड कंडीशन बहुत ही ट्रांसपेरेंट रहते हैं, कोई भी हिडन क्लॉज नहीं होता, तो ये एक प्लस पॉइंट है इन digital go the digit insurance के बारे में। ये था प्रोडक्ट। एक्चुअली ये कंपनी है जो ये काम करती है। अब थोड़ा सा इसके फंडामेंटल के बारे में जान लेते हैं। ये कम ये IPO कब आ रहा है, इसकी लिस्टिंग डेट्स क्या है, वो हम लोग अभी देखेंगे। ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, लाइक बेसिकली ये 15 मई से इसकी लिस्टिंग स्टार्ट हो जाएगी एंड 15 मई से 17 मई तक आप इसके बारे में इस पे बेट कर सकते हैं। एंड अगेन आपको अगर बिड करना है तो इसमें इन्वेस्टमेंट जो अमाउंट होगा वो फोर्टीन थाउजेंड वन नाइन्टी का रहेगा। लॉट 55 साइज़ का लॉट होगा। प्राइस जो रेंज दिया गया है वो two hundred fifty eight to two seventy two का रेंज दिया गया है, जिसमें employees and normal retailer and H N Is वगैरह सब लोग आ जाते हैं, हम आपको अभी दिखा देंगे। बिड डेट जो है वो 15 से 17 का है, आपको दो दिन मिलेगा, तीन दिन मिलेगा इंक्लूडिंग 17। एंड जो इशू साइज़ है वो 2614 करोड़ का इशू साइज़ है, which is again huge IPO है, मतलब ये बड़ा IPO है। ये कंपनी फाउंडेड हुई थी 2016 में एंड इस कंपनी का जो भी रिकॉर्ड अभी तक ट्वेंटी थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023 तक का रिकॉर्ड होगा, आपको इस स्टैट में आपको भी दिख रहा होगा। मैनेजिंग डायरेक्टर डायरेक्टर है जसलीन कोहली। एंड अगर आप इसके पेरेंट कंपनी की बात करें तो go digit in general insurance limited parent company है। अगेन इसके स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करती है अपने प्रोडक्ट को diversified partnership based on model Spanish various channel. और दिसंबर थर्टी थर्ट दिसंबर थर्टी फर्स्ट 2023 तक पार्टनरशिप थी approximate sixty one thousand nine hundred seventy one seventy two distributorship थे इनके पास, डिस्ट्रीब्यूशन पार्टनरशिप थे इंक्लूडिंग fifty eight thousand P O S P. और इंडिविजुअल एजेंट भी इनके पास बहुत ज़्यादा है, कॉर्पोरेट एजेंट है, ब्रोकर्स हैं जिनके साथ ये टाई अप करके अपने पॉलिसीज़ को सेल आउट करती है। अगर इस कंपनी के रेडिट रिपोर्ट के बारे में थोड़ा सा जानना चाहें तो वो अंडर रिटर्न मॉडल है जो लेवरेज गैदर करता है डेटा बैंक के बारे में, तो आप इसके रेड हैट रिपोर्ट के बारे में और ज़्यादा पढ़ के इसके कंप्लीट डिटेल्स आप जान सकते हैं। अभी तक कंपनी के पास एसेट अंडर मैनेजमेंट है 14,909 करोड़ का, जो कि मार्च थर्टी फर्स्ट 2023 में 12,000 करोड़ का था, जो कि बढ़ के थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक 14,000 करोड़ का हो गया है। तो आप देख रहे हैं मार्च से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक ये 2,000 करोड़ का एएमयू में इंक्रीज आया है। कंपनी के प्रमोटर्स के पास 73% नेट स्कोर है non claimable and 93% motor claim as thirty first, जो प्रमोट करती है ये स्कोर जो 73% नॉन क्लेम्स है, 93% जो मोटर क्लेम है वो थर्टी फर्स्ट है, जो कि high net high promoter score है, अगेन रिफ्लेक्ट करता है। इसके डिमेरिट के बारे में बात करें तो कंपनी का रिपोर्ट अभी लॉस रिपोर्ट किया था कंपनी ने 2021 एंड 2022 में, विच इज़ 295 करोड़ और 122 करोड़ का। ये एक बहुत बड़ा रेड फ्लैग है। कंपनी अगर इतनी सही है तो इसको कंटिन्यूसली टू इयर्स तक इसने लॉस बुक किया था, विच इज़ 295 करोड़ एंड 122 करोड़ का लॉस था फाइनेंशियल ईयर 2021-2022 में। Company like limited operating history है और बहुत ज़्यादा समय से एक कंपनी ऑपरेट नहीं कर रही है, तो इसके पास जो डेटा है वो बहुत कम है। तो कंपनी का अगर हम लोग फाइनेंसेस के बारे में बात करें तो revenue again twenty one and twenty two में जैसे हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, कंपनी ने नेट लॉस बुक किया था। So two hundred and nineteen crore and two hundred ninety four crore का रेवेन्यू माइन निगेटिव में था और 2023 में रेवेन्यू बढ़ के two thousand seven two thirty nine crore का हो गया। अगर हम एसेट की बात करें तो एसेट अगेन इंक्रीज हुआ है कंपनी के पास कंटिन्यूसली 1800 करोड़ से 2919 करोड़ एंड then 3347 करोड़ ईयर ऑन ईयर ये इंक्रीज किया है। प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो जैसे अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, कंपनी के पास कंपनी 2001 2022 में नेट नेट निगेटिव थी और 123 करोड़ का निगेटिव वैल्यू था और 2022 में 300 करोड़ के आसपास का निगेटिव लॉस इसने बुक करा था कंपनी ने। एंड 2023 में जैसे इसे IPO लेके आना है, 2024 में जब ये IPO आ रहा है मई में, तो 2023 के 31 दिसंबर तक इसने 24 35 करोड़ का नेट प्रॉफिट शो किया। एज I don't know कि एक्चुअली इतना ड्रास्टिक डिफरेंस क्यों था, पर अगर आप इसके रेड हेड रिपोर्ट के बारे में देखेंगे तो समझ में आएगा, पर ये एक थोड़ा सा रेड फ्लैग है, तो आप इसको बहुत निगलेक्ट ना करें, इसको बहुत केयरफुली चेक करें। अगर रेगुलर प्राइस बैंड की बात करें तो 2 लाख रुपए है रिटेल इन्वेस्टर के लिए, एच एन आई के लिए है Two to two two to five lakh rupees के आसपास, ठीक है। ये था हमारा GoDigit General Insurance का IPO. अगर इसके साइज़ की बात करें तो अगेन साइज़ जो है 2614 करोड़ का है और ये जो IPO है ये 15 मई से आपके पास अवेलेबल रहेगा, 15 मई से 17 मई तक। तो आप उससे पहले इसके रेड हैट रिपोर्ट को थोरली चेक कर ले, इसके बारे में जितने इन्फॉर्मेशन आप चेक कर सकते हैं, गैदर कर सकते हैं, आप चेक कर लीजिएगा, कन्विंस हो जाइएगा। Fundamental Analysis करने के बाद ही आप इसमें इन्वेस्ट कीजिएगा। ये बिल्कुल भी रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, बस एक IPO जो रिसेंटली लॉन्च हो रहा है उसके बारे में एक स्टडी एजुकेशनल वीडियो है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye. Do subscribe this channel if you like this video, do like this video as well, and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।